Hello everyone, so today we'll be discussing question number 21 of Leetcode which is merge two sorted list. तो यार जो क्वेश्चन है ना, ये मेरी playlist का Recursion playlist का पहला क्वेश्चन है और ये ना एक इजी प्रॉब्लम है है ना, काफ़ी इजी प्रॉब्लम है, इसलिए मैं इसको यहाँ से स्टार्ट करूँगा इजी प्रॉब्लम से। इसके बाद हम मीडियम हार्ड क्वेश्चन से डील करेंगे। पहले कुछ इजी प्रॉब्लम्स करेंगे जिससे आप यूज टू हो जाओ Recursion के। और इसका फ्लो क्या होगा, सबसे पहले ना मैं Iterative सोल्यूशन डिस्कस करूँगा, ठीक है। Iterative सोल्यूशन क्या है कि अब हमारी आदत हो चुकी है Iterative सोल्यूशन सोचने की, है ना। हम कोई भी प्रॉब्लम सोचते हैं हम आइटरेटिवली ही सोचते हैं। तो सबसे पहले Iterative सोचना थोड़ा ईजी है, इसलिए हम पहले उस तरीके से करेंगे। जब आपको Iterative समझ में आ जाएगा उसके बाद हम Recursive में जाएंगे, ठीक है, Recursive सोल्यूशन देखेंगे उसका, और ये हम Iterative से ही डिराइव करेंगे, ठीक है। Iterative से हम इसको डिराइव करेंगे और आप देखोगे कि जो Recursive कोड है इसका वो काफ़ी स्मॉल है, वो बहुत छोटा है। Iterative से तो बहुत ही छोटा है, Iterative में बहुत मेहनत लगती है, इसलिए वी प्रेफर Recursion समटाइम्स, ठीक है, ओनली समटाइम्स not always. और यहाँ पे जो मैंने अभी Recursion में बताया था, हमको तीन चीज़ों का ध्यान देना है। सबसे पहली क्या थी हमारी बेस कंडीशन, सेकंड हमारा Recursive रिलेशन, और तीसरा क्या है हमारा टास्क, ठीक है। ये तीन चीज़ हमको बिल्कुल दिमाग में बैठा के रखना है कि हमको इन तीन चीज़ों में फोकस करना है, और ये चीज़ हमारी तीनों की तीनों हो गई तो हमारा सॉल्यूशन अपने आप ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो देख लेते हैं इसमें हमको करना क्या है। तो यहाँ पे हमको ना दो लिंक लिस्ट दे रखी है, एक एल वन है और एक एल टू है, ठीक है। ये एल वन है और ये एक एल टू है। हमको इन दोनों को मर्ज करना है। मर्ज इन द सेंस कि मर्ज ऐसे करना है कि ये जो रिजल्टिंग लिंक लिस्ट हो वो सॉर्टेड हो, जैसे कि वन वन, ठीक है, वन वन, उसके बाद टू आया, उसके बाद थ्री आया, उसके बाद फोर आया, उसके बाद फोर आया, ठीक है। ये दोनों को मर्ज करने के बाद अब क्या है ना, ये जो लिंक लिस्ट के प्रॉब्लम्स है ना, ये थोड़े से ट्रिकी होते हैं इम्प्लीमेंटेशन वाइज, है ना, तो उसमें बहुत ध्यान देना होता है। तो अगर आप ध्यान से सुनोगे इसको तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं बिल्कुल लाइन बाय लाइन बिल्कुल डिटेल में समझाने वाला हूँ इसका जो Iterative सोल्यूशन है। तो उसके बाद हम Recursion में जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले Iterative सोल्यूशन देखते हैं इसका कि कैसे करना है हमको। अब एग्जांपल में क्या है, मेरे पास एल वन है, ये पहली लिस्ट है, और ये एल टू है, और ये एल वन एक पॉइंटर है जो कि इसके फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा है। सिमिलरली एल टू भी फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा है लिस्ट टू की। अब इसमें जो वैल्यू है ये वन है, और ये जो एड्रेस वाला पार्ट है इसमें नेक्स्ट नोड का एड्रेस है जो कि क्रॉस बी है, और वैसे ही जो सेकेंड नोड है उसके जो एड्रेस पार्ट है उसमें थर्ड नोड का एड्रेस स्टोर्ड है, ठीक है। ऐसे ही देख लो, इसमें जो डी है ये इसका एड्रेस है, है ना, क्रॉस डी, और ये जो क्रॉस ई है वो नेक्स्ट नोड का एड्रेस स्टोर्ड है। वैसे ही क्रॉस एफ इस नोड का एड्रेस है। अब क्योंकि यहाँ पे नोड ख़त्म हो गई तो यहाँ पे जो एड्रेस है वो नल है, यहाँ पे लिंक लिस्ट ख़त्म हो जाएगी। अब हमने क्या किया ना, ये चीज़ हमने बनाई, ये हमने क्या किया, एक डमी डमी हमने नोड बनाया और ये एक पॉइंटर है, डमी पॉइंटर, जो कि इसको पॉइंट करेगा। हमने एक और पॉइंटर बनाया, इसको आईटीआर बोल दिया, ये हमको आइटरेट करने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या करना है ना, हमको एक नई लिस्ट रिटर्न करनी है जो कि सॉर्टेड है मर्ज करने के बाद। एल वन और एल टू को मर्ज करने के बाद जो नई लिंक लिस्ट बनेगी वो सॉर्टेड होनी चाहिए, है ना। तो जो पहली, जो, जो लिस्ट का जो पहला एलिमेंट है, जो लिस्ट का जो पहला एलिमेंट है उसको ये पॉइंट करेगा, मतलब उसमें इसका जो एड्रेस है ना वो यहाँ स्टोर होगा और हम इसको डमी डॉट नेक्स्ट करके रिटर्न करा देंगे। तो उससे हमारी जो आंसर वाली लिस्ट है वो हम रिटर्न करा सकते हैं, ठीक है। कोड में और अच्छे समझ में आएगा। अभी यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझो कि हम कर क्या रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मेरे को एक एड्रेस डालना है। अब जो एल वन है और एल टू है ये हेड को पॉइंट कर रहे हैं। अब ये किसको पॉइंट करें, एल वन के हेड को पॉइंट करे कि एल टू के हेड को पॉइंट करे? हमको सॉर्टेड चाहिए, ठीक है। तो जो पहला एलिमेंट होना चाहिए वो सबसे छोटा होना चाहिए दोनों में से, है ना। तो ये इसको पॉइंट करेगा, तो ये क्रॉस ए डाल दूंगा मैं यहाँ पे, तो ये इसको पॉइंट करने लगेगा। अब क्योंकि एल वन का जो पहला एलिमेंट है वो प्रोसेस हो चुका है, तो हम एल वन को आगे बढ़ा देंगे, तो एल वन अब यहाँ आ जाएगा और वो इसको पॉइंट करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो मेरा सेकंड एलिमेंट होगा लिस्ट का, अब यहाँ पे क्रॉस भी नहीं होगा। अब यहाँ पे इसके पास दो ऑप्शन है, या तो एल वन के पहले एलिमेंट, मतलब या तो एल वन को पॉइंट करो या एल टू को पॉइंट करो। एल, अब इन दोनों में से छोटा कौन सा है, ये छोटा है ना, तो ये क्रॉस बी की जगह क्रॉस डी को पॉइंट करेगा, क्रॉस डी को पॉइंट करेगा, सॉरी, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये इसको पॉइंट करेगा। अब क्योंकि एल टू का ये प्रोसेस हो चुका है एलिमेंट, इसको मैं क्या करूँगा, आगे बढ़ा दूंगा। अब ये मेरा एल टू इसको पॉइंट कर रहा है, ठीक है, ये मेरा एल टू इसको पॉइंट कर रहा है। अब जो मेरा लेटेस्ट एलिमेंट है, जो मेरा लेटेस्ट नोड है, सॉरी, जो मेरा लेटेस्ट नोड है वो किसको पॉइंट करना चाहिए, एल वन की एल टू को? इन दोनों में से छोटा कौन है, थ्री, राइट। तो ये थ्री को पॉइंट करना चाहिए। तो ये क्या स्टोर करेगा, ये स्टोर करेगा बी, क्रॉस बी, है ना। तो ये इसको पॉइंट करने लगेगा, ठीक है। और मीनवाइल ये वाला जो है ना, ये इसको पॉइंट नहीं करना चाहिए अब, क्योंकि यहाँ पे ये डी स्टोर्ड है, ये इसका एड्रेस स्टोर्ड है, तो ये इसको पॉइंट नहीं करेगा। तो ये मैंने पॉइंटर हटा दिया और यहाँ भी ये पॉइंटर हटा दिया अब, क्योंकि अब इसको पॉइंट कर रहा है। अब एल वन प्रोसेस हो गया यहाँ पे, तो एल वन को आगे बढ़ा दो, ठीक है, एल वन को आगे बढ़ा दो। अब एल वन इसको पॉइंट कर रहा है, अब एल वन इसको पॉइंट कर रहा है। अब तुम्हारे पास ये एक एल वन है और ये एक एल टू है। अब यहाँ पे तुमको डिसाइड करना है कि क्रॉस सी आएगा कि क्रॉस ई आएगा, कौन सा छोटा है, फोर है ना, तो यहाँ पे क्रॉस ई आएगा। तो इसको मिटा दो और ये किसको पॉइंट करेगा, इसको पॉइंट करेगा। ठीक है, अब तुमने इसको पॉइंट कराया है तो एल टू प्रोसेस हो गया, एल टू को आगे बढ़ाओ, भाई कंपैरिजन करना है ना हमको, तो एल टू को मैंने आगे बढ़ाया तो एल टू आ गया यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे एफ की जगह क्या आना चाहिए, क्रॉस सी आना चाहिए कि क्रॉस एफ आना चाहिए? तो इन दोनों में से छोटा कौन सा है, फाइव ही छोटा है, तो क्रॉस एफ सही है, है ना। अब बचा क्या, बचा क्या, क्योंकि मेरे पास जो एल टू है, एल टू तो नल को पॉइंट करेगा, L two is null now, तो और कुछ बचा ही नहीं है मैं कंपैरिजन के लिए। तो मैं इसका जो नल है ना, इसकी जगह इस क्रॉस सी का एड्रेस डाल दूंगा बचे हुए लिस्ट का, क्योंकि, क्योंकि जो बची हुई लिस्ट होगी ना, उसके जितने भी एलिमेंट्स होंगे इससे तो बड़े ही होंगे, तो वो सॉर्टेड ही होगी। ठीक है, थोड़ा ध्यान से सोचो इस चीज़ को, जो बची हुई लिस्ट होगी ना उसके जितने भी एलिमेंट्स होंगे ये फाइव से तो बड़े ही होंगे, क्योंकि ये भी सॉर्टेड है, तो सिक्स के बाद सेवन एट नाइन होगा जो कि फाइव से बड़ा है, तो तुम इसको सीधा यहाँ पे पॉइंट कर सकते हो। ठीक है, तो इसके से तुमको क्या पता चला ये सब करने से, देखो तुम्हारी जो लिस्ट है वो कुछ ऐसी दिखेगी। अब ये यहाँ से आई, ये यहाँ से आई, ये यहाँ से आई, फिर उसके बाद ये ऐसे आई, फिर ये आई ऐसे, और इसके बाद यहाँ पे। ये तुम्हारी फाइनल लिंक लिस्ट है, है ना। तुमने उसके जो एड्रेस पार्ट में कैसे तुमने स्टोर करा है नेक्स्ट नोड का, यही बस करना है Iterative में हमको। और तुम रिटर्न क्या करोगे, डमी डॉट नेक्स्ट। क्या कर, अ, क्या रिटर्न करोगे तुम, dummy dot next. Dummy return नहीं करोगे, ये तो डमी रिटर्न कर दोगे तुम गलत लिंक लिस्ट रिटर्न कर रहे हो। तुम डमी डॉट नेक्स्ट मतलब तुम इस पॉइंटर को रिटर्न कर रहे हो, मतलब तुम इस नोड को रिटर्न कर रहे हो। तुम्हारा जो पॉइंटर है ना वो इस नोड को पॉइंट करना चाहिए, जिससे जो तुम्हारा कंपाइलर है, जो भी जज है, वो क्या करेगा, वो ऐसे ट्रेस करेगा इसको। वो पहला नोड इसमें आएगा, फिर इसमें आएगा, फिर इसमें आएगा, फिर इसमें आएगा, फिर इसमें आएगा और फिर इसमें आएगा। वो नोटिस करेगा कि ये तो सॉर्टेड है, तो वो बोलेगा ठीक है तुम्हारे टेस्ट केस पास हो गए। तो ये मेरा Iterative सोल्यूशन था, है ना। तो इसको हम जल्दी से कोड करते हैं और इसके बाद हम फिर Recursive रिलेशन देखेंगे, इसकी Recursive सोल्यूशन देखेंगे। ठीक है, तो कोड करते हैं। कोड करने से पहले मैंने यहाँ पे ये एक डमी नोड बना ली है, और जो new list node of zero है ना, ये एक न्यू पॉइंटर रिटर्न करता है, जो कि एक न्यू नोड है जिसकी वैल्यू ज़ीरो है और उसका जो एड्रेस पार्ट है उसमें नल है।
और वो एक रिटर्न करेगा पॉइंटर, जो कि ये जो डमी पॉइंटर है इस नोड को पॉइंट करेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो मैंने एक और आइटरेटर बनाया था, जो मैंने बोला था मेरे दो आइटरेटर होंगे, एक डमी होगा और एक आइटरेटर होगा। आइटरेटर से मैं पूरी लिस्ट को आइटरेट करूँगा, जब मेरी मर्ज सॉर्टेड लिस्ट होगी ना, ये उसके लिए आइटरेटर है, ठीक है। और डमी को मैं रिटर्न करना है, डमी को मैं इसलिए बना के रखूँ क्योंकि मैं डमी डॉट नेक्स्ट रिटर्न करूँगा, तो मैं पहले से यहाँ पे रिटर्न कर देता हूँ एक डमी ऑफ नेक्स्ट, ठीक है। ये मेरे को रिटर्न करना है। अब मैं अपना वाइल लूप चलाऊंगा, तो वाइल लूप में क्या होगा कि भाई इनमें से जो भी लिस्ट है दोनों की दोनों होनी चाहिए आइटरेट करने के लिए, है ना, तो एक भी नल नहीं होना चाहिए। तो ये कंडीशन हो जाएगी मेरी list one and list two, जब तक दोनों है तभी तक करना है ये मेरे को। अब मैंने क्या किया था, जो मेरा I T R next है, जो कि मेरा I T R next जो मेरे को डमी पॉइंटर में जो नेक्स्ट किसको पॉइंट करेगा, एल वन को पॉइंट करेगा कि एल टू को पॉइंट करेगा। तो मैंने कैसे डिसाइड किया था कि किसकी वैल्यू छोटी है, राइट। तो जो लिस्ट वन जो वेल है अगर वो छोटा है लिस्ट टू ऑफ वेल से, तो क्या करूँगा मैं, I T R, I T R का जो नेक्स्ट है, मतलब जो नेक्स्ट पॉइंट करना चाहिए वो किसको पॉइंट करेगा, एल वन को, लिस्ट को पॉइंट करेगा, ठीक है। और जो लिस्ट वन है क्योंकि वो प्रोसेस हो चुकी है तो उसको आगे बढ़ा दो, list one is equal to list one of next, ठीक है। अब ये मेरा, ये तब हुआ कि जब लिस्ट वन का जो पहला एलिमेंट था, जो लिस्ट वन का जो पहला हेड था वो छोटा है उससे, लेकिन अगर उल्टा हुआ तो क्या करूँगा मैं, उसका उल्टा कर दूंगा, है ना। तो उसका कोड कैसा होगा, तो उसका कोड कैसा होगा कि यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है ना, ये मैं पूरा कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और इसको एज it is यहाँ पे लिख दूंगा। अब यहाँ पे मेरे को क्या करना है, लिस्ट टू को पॉइंट करना है और लिस्ट टू को आगे बढ़ाना है, ठीक है, लिस्ट टू को आगे बढ़ाना है, क्योंकि अगर आई जो लिस्ट का जो पहला एलिमेंट है वो छोटा हुआ तो I T R के नेक्स्ट में उसका पहला एलिमेंट आएगा ना लिस्ट टू का। तो ये सिर्फ एल कंडीशन थी। अब इसमें क्या किया था मैंने, जो मेरा I T R है उसको भी तो आगे बढ़ाऊंगा ना, उसको भी तो ट्रेवर्स करना है, उसको भी तो नेक्स्ट एलिमेंट्स देखना है अभी। तो I T R equal to I T R of next, ठीक है। अब अभी क्या हुआ कि एक तो नल हो गया और एक बचा हुआ है, जो कि एग्जाम्पल देखा था ना कि भाई एक लिस्ट पूरी आधी बची हुई है और एक नल हो गई है। अब एक भी नल हो गया तो वाइल लूप तो टूट जाएगा, तो बची हुई लिस्ट, जो भी बची हुई लिस्ट है उसको आंसर में अपेंड कर दो, जो कि बची हुई लिस्ट है। जैसे मान के चलो अगर लिस्ट वन नल हो गई तो जो लिस्ट टू है उसके जितने भी बचे हुए एलिमेंट्स हैं, वो जो मेरी सॉर्टेड लिस्ट होगी आंसर की, उसमें अपेंड कर दूंगा ना, है ना। तो जो लिस्ट वन है, अगर लिस्ट वन एग्जिस्ट करती है तो क्या करूँगा मैं, लिस्ट टू नल हो गई, तो बची हुई जो लिस्ट वन है उसको I T R dot next में लगा दूंगा मैं, I T R of next में असाइन कर दूंगा लिस्ट वन को कि भाई जो बचा हुआ आंसर है वो I T R dot next में चला जाए। या फिर ऐसा हुआ कि भाई लिस्ट टू है वो बच गई, तो I T R of next is equal to list two. ठीक है, बस इतना ही है Iterative को। तो ये हमारा एक्सेप्ट हो गया और इसको सबमिट करके देखते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा। अब इसको हम रिकर्सिवली देखेंगे, हम इसी कोड को, इसी कोड को उठा के पूरा Recursion में चेंज करेंगे और वो बहुत छोटा सा कोड होगा, है ना। तो देखना कितना सिंपल होगा क्योंकि इसी कोड से हमारा Recursion बनेगा। ठीक है, तो देखते हैं उसको। ठीक है, तो उसको देखते हैं कैसे करना है Recursive वे में। अब ये वाला जो कोड है ना मेरा, ये Iterative कोड है जो कि हमने अभी किया है और ये एग्जाम्पल है। अब यहाँ पे मैं रिकर्सिवली कैसे करूँगा, मैं क्या बोलूँगा कि मैं एक नोड ले लेता हूँ, फर्स्ट नोड ले ली मैंने लिस्ट की। ठीक है, अब वो कौन सी लिस्ट की लेनी है पहली नोड वो देखेंगे अभी, बट मैंने एक नोड ले ली और मैंने क्या बोला फंक्शन को कि ये जो बची हुई लिस्ट है, ये जो बची हुई लिस्ट है इनको मर्ज करके सॉर्ट करके मेरे को रिटर्न कर दो, मैं बस वन को उससे अटैच कर दूंगा and that will be my answer. समझ रहे हो, मैंने बस एक एलिमेंट लिया, उसको मैंने हटा दिया लिस्ट से, और मैंने जो बची हुई लिस्ट थी, जो बची हुई लिस्ट थी उस पर मैंने Recursive कॉल मारा, उस पर मैंने फंक्शन को बोला कि तू इस एल वन को और इस एल टू को, ये एक न्यू एल वन है एक और एक न्यू एल टू है, इसको तू मर्ज सॉर्ट सॉर्ट करके मेरे को दे दे, मैं उसको बस वन से कनेक्ट कर दूंगा। अब यहाँ पे मेरे को ये एलिमेंट लेना है कि ये एलिमेंट लेना है, यहाँ तो इक्वल है। अब मान के चलो अगर यहाँ पे टू होता, ठीक है, अब यहाँ पे टू होता तो मान के चलो मैंने इसको ले लिया होता, ठीक है, और बोला होता कि इन दोनों को और इस तीन एलिमेंट्स को, मतलब इस तीन नोड्स को, मतलब ये वाली जो लिस्ट है, इन दोनों को मर्ज और सॉर्ट करके मेरे को रिटर्न कर दे, मैं बस टू को उससे अटैच कर दूंगा। तो वो क्या रिटर्न करेगा, ये तो तुम्हारे पास है ही, ये तुम रिटर्न करने वाले हो, वो क्या रिटर्न करके देगा तुमको, वन रिटर्न करेगा, टू रिटर्न करेगा, थ्री रिटर्न करेगा, फोर रिटर्न करेगा और फोर रिटर्न करेगा। ठीक है, और तुम उसको इस लिंक लिस्ट से कनेक्ट करके रिटर्न करा दोगे। बट क्या ये एट the end sorted है? नहीं ना। तो तुम कौन सी, तुम तो तुम तो तुम कौन सा नोड लोगे? जो छोटा है, जो स्मॉलर वन है, उसको लोगे और बचे हुए लिस्ट पे फंक्शन कॉल मार दोगे। यहाँ भी तो तुम वही कर रहे हो ना, देखो यहाँ पे तुम क्या कर रहे हो, ये तुम कर रहे हो कि जो छोटा है, जो छोटा है उसको कंसीडर कर रहे हो, उसको I T R dot next में उसको असाइन कर रहे हो। यहाँ भी तुम वही कर रहे हो, यहाँ पे तुमको तुम्हारा जो टास्क है, यहाँ पे जो तुम्हें टास्क परफॉर्म करना है वो बस ये है कि कौन सा पहला एलिमेंट छोटा है, किस लिस्ट का पहला एलिमेंट छोटा है ये डिसाइड करना है, तुमको उसको ले लेना है और बस बचे हुए फंक्शन, बची हुई लिस्ट को Recursive कॉल में भेज देना है। और वो कैसे हो रहा है कि देखो एक तो छोटा भी हो रहा है ना इनपुट, ये स्मॉलर इनपुट पे कॉल हो रहा है, ये पहले लिस्ट इतनी बड़ी थी, अब लिस्ट इतनी है, ठीक है। तो ये स्मॉलर इनपुट पे कॉल करने वाली बात भी सही हो गई। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है हमारी बेस कंडीशन, नेक्स्ट चीज़ क्या है हमारी बेस कंडीशन। भाई हमको अपने लूप को ये भी तो बोलना पड़ेगा ना कि यार कहीं तो रुकना है उसको, कहाँ पे रुकेगा वो, कहीं पे तो रुकवाना पड़ेगा ना, नहीं तो ऐसे तो इनफाइनाइटली चलता रहेगा। तो ये हम तब कर सकते हैं कि मान के चलो अगर एल वन हो जाए नल, स्मॉलेस्ट वैलिड इनपुट सोचो, या फिर एल टू हो जाए नल, या फिर दोनों नल हो जाए, है ना, कुछ भी हो सकता है। तीनों में से ये पॉसिबल कंडीशंस है ना, या तो एल वन नल हो जाए या एल टू नल हो जाए या एल वन एल टू दोनों साथ में नल हो जाए। अब मान के चलो अगर एल वन नल हो गया, एल वन नल हो गया तो मैं क्या रिटर्न करूँ भाई? एल वन अगर नल हो गया तो लिस्ट तो ख़त्म हो गई, लेकिन एल टू अभी बचा हुआ है, तो एल टू को एज इट इज़ रिटर्न कर दो, एल टू को एज इट इज़ रिटर्न कर दो, क्योंकि मर्ज करने के लिए कुछ है ही नहीं ना। सिमिलरली अगर एल टू ख़त्म हो जाए, अब मर्ज करने के लिए कुछ है नहीं, एल टू एल वन अभी भी बचा हुआ है तो एल वन को रिटर्न कर दो, है ना। और अगर दोनों, दोनों के दोनों नल हो गए तो नल रिटर्न कर दो, ख़त्म हो गया लूप वहीं पर, ठीक है। ये तुम, ये चीज़ ना आइटरेटिवली हमने कहाँ पे लिख रखी है, ये देखो, ये यहाँ पे ये जो वाइल लूप दिख रहा है ना तुमको, ये पूरा ये list one and list two हम चेक कर रहे हैं कि ये कहीं दोनों के दोनों नल ना हो जाए, मतलब दोनों में से एक भी नल ना हो जाए, तो ये वो कंडीशन है। और ये जो बची हुई कंडीशंस है, ये L one equal to null या L two equal to null, अगर इन दोनों में से हुआ तो हम क्या रिटर्न कर रहे हैं, अगर लिस्ट वन अवेलेबल है और एल टू नल हो चुका है तो लिस्ट वन का लगा दे रहे हैं उसमें, और सिमिलरली अगर लिस्ट वन नल हो चुका है और लिस्ट टू अवेलेबल है तो लिस्ट टू को लगा दे रहे हैं, है ना। तो कुछ नहीं कर रहे हैं हम, बस सिंपल बस सिंपल एक Iterative लूप को Recursive कोड में कन्वर्ट कर रहे हैं यहाँ पे, थोड़ा सा लॉजिक लगा के कि भाई हमने सबसे पहले तो ये डिसाइड किया कि कौन सा पहला एलिमेंट लेना है, फिर उसके बाद उसको हम उससे अटैच कर देंगे, रिटर्न करेगा जो भी हमारा फंक्शन हमारा स्मॉलर इनपुट पे, और बेस कंडीशन डिसाइड करी। तो ये जो डिसाइड करना कि कौन सा एलिमेंट लेना है, है ना, और उसको लगाना है रिटर्न करके हमारा जो फंक्शन दे रहा है, ये हमारा टास्क हो जाएगा। तो टास्क वाली चीज़ तो ख़त्म हो गई। Recursion वाला हमने सोच लिया है, Recursive रिलेशन जो हम बोलते हैं ना, आर आर Recursive रिलेशन क्या कि हम एल वन डॉट नेक्स्ट पे फंक्शन कॉल करेंगे अगर हमने एल वन का पहला एलिमेंट ले लिया है तो। ये हमारा Recursive रिलेशन हो गया। और बेस कंडीशन भी हमने डिसाइड कर ली। ये तीन चीज़ें, ये तीन चीज़ें हमने डिसाइड कर चुके हैं। तो इसके बाद हम इसको इजीली कोड कर सकते हैं और हम इसको जल्दी जल्दी कोड कर लेंगे। ठीक है, तो कोड करते हैं। तो कोड करने के लिए सबसे पहले मैं लिखूंगा यहाँ पे बेस कंडीशन। ठीक है, बेस कंडीशन, बेस कंडीशन मैंने वहाँ पे तीन देखी थी कि if L one equal to null और L two equal to null या दोनों के दोनों नल हो जाए तो क्या करना है हमको। तो ये चीज़ ना मैं एक ही इफ़ में लिख सकता हूँ। ये देखो कैसे, list one is equal to null या list two, sorry list two is equal to null. अगर इन दोनों में से एक भी नल होए तो क्या करना है, रिटर्न करना है, रिटर्न करना है लिस्ट वन अगर वो अवेलेबल है। अगर लिस्ट वन अवेलेबल है तो लिस्ट वन रिटर्न कर दो, नहीं तो लिस्ट टू रिटर्न कर दो, है ना। ये देखो अगर लिस्ट वन नल हुई तो लिस्ट टू तो अवेलेबल होगी या वो भी नल हो सकता है। देखो अगर दोनों की दोनों नल हो गई तो नल रिटर्न हो जाएगा, लेकिन दोनों में से एक भी अवेलेबल हुई तो वही चीज़ रिटर्न होगी जो भी अवेलेबल है। तो ये इस लाइन का मतलब ये है सिर्फ का, इसको ध्यान से देख लेना एक बार जो भी मैंने लिखा है। इसको तुम तीन पार्ट में भी लिख सकते हो, थोड़ा लंबा हो जाएगा कोड बस इतना और कुछ नहीं है ना। अब यहाँ पे मेरे को रिकरेंस रिलेशन प्लस टास्क वाला जो काम है वो करना है। वो मैंने क्या किया था कि एल वन चूज़ करूँ कि एल टू चूज़ करूँ, है ना। तो list one of val should be less than list two of val. अगर ऐसा हुआ, if it is less than list two of val, तो मैं लिस्ट वन को चूज़ करूँगा, राइट, जो छोटा है उसको चूज़ करना है ना। तो लिस्ट वन जो नेक्स्ट है, list one of next is equal to merge two list, right. ये मैं फंक्शन कॉल करूँगा, लेकिन मैं लिस्ट वन ऑफ नेक्स्ट पे कॉल करूँगा यहाँ पे, और जो मेरा सेकंड कॉल होगा, जो सेकंड आर्ग्यूमेंट होगा वो लिस्ट टू होगा। ये समझे कि मैंने क्या बोला था, देखो मेरे पास वन आ गया, मैं बोलूँगा कि वन आ चुका है, मेरे को तू रिटर्न कर दे बची हुई सॉर्टेड लिस्ट, मैं उसको इससे असाइन कर दूंगा बस। तो वन डॉट नेक्स्ट करूँगा ना मैं, list one of next, sorry list one of next should be equal to जो कि मेरा Recursive कॉल रिटर्न करेगा मेरे को, जो फंक्शन का जो कॉल है, जो मैं स्मॉलर इनपुट पे कॉल करूँगा, ठीक है। और मैं क्या रिटर्न कर दूंगा, लिस्ट वन, है ना। एल्स अगर उल्टा हुआ तो मैं क्या करूँगा, list two of next should be equal to merge to list. अब यहाँ पे मैं लिस्ट वन के साथ ही कॉल करूँगा, जो दूसरा आर्ग्यूमेंट होगा उस पर मैं लिस्ट टू ऑफ नेक्स्ट लगाऊंगा और रिटर्न क्या करूँगा, लिस्ट टू। बस इतना ही है और कुछ नहीं करना है। तो देख रहे हो, देखो कितना छोटा सा कोड है, मतलब आठ नौ सात आठ लाइन का कोड है और वो Iterative कितना बड़ा कोड था, इसमें ज़्यादा कुछ करना भी नहीं पड़ा हमको। बस हमने बेस कंडीशन सोची और रिकरेंस रिलेशन सोचा और हमने वो टास्क सोचा जो हमको परफॉर्म करना है। देखो थोड़ा सा टास्क तो तुमको परफॉर्म करना ही पड़ेगा, है ना, तभी तुम्हारा Recursive रिलेशन काम करेगा। ऐसा नहीं है कि तुम बस स्मॉलर इनपुट पे कॉल कर दो और वो मैजिक की तरह कर काम करने लगेगा। वो मैजिक की तरह काम तभी करेगा जब इनिशियलाइज तुम जो एक टास्क है, जो बचा हुआ टास्क है वो तुम खुद करो। वो तुमको बाकी का टास्क करके देगा पूरा एन माइनस वन का, लेकिन जो बचा हुआ टास्क है वो तुम्हें खुद करना है, है ना। वो तुमने कर लिया तो तुम्हारा Recursion बहुत अच्छे से चलेगा, है ना। इसको सबमिट करके देखते हैं। चलो ये तो सबमिट हो गया, ठीक है। तो I hope समझ में आया होगा। ये थोड़ा डिटेल्ड वीडियो था। अभी जो आने वाले कुछ वीडियोस होंगे वो डिटेल्ड ही होंगे, क्योंकि उसमें मैं हम बहुत डीप में जाएंगे Recursion में, बहुत सारे तरीके हैं सॉल्व करने के, इसलिए मैं थोड़ा डिटेल में डिस्कशन करूँगा। बट इससे बेनिफिट आपका ही होगा, जिससे आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा कि Recursion काम कैसे कर रहा है, है ना। चलो thank you.